The third level, Jack Finney. Introduction. The third level is written by Jack Finney. जो थर्ड लेवल है जैक फिने ने लिखा है। There are two levels at the Grand Central Station New York. New York में जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वहां पर केवल दो लेवल है। But Charlie, the protagonist of the story, asserts that there is third level too. लेकिन जो हीरो है चार्ली इस स्टोरी का, वो ये दावा करता है कि वहां पर तीसरा लेवल भी है, थर्ड लेवल भी है। He uses the third level to escape from the unpleasant life of New York to the pleasant life of Galesburg, Illinois. Charlie जो है थर्ड लेवल को यूज करता है, जो उसकी अनप्लेजेंट जो लाइफ है, जो उसकी परेशानी वाली लाइफ है, उससे निकलने के लिए। जो न्यूयॉर्क में रहता है वहाँ पे बड़ा दुखी फील करता है, तो वहाँ से निकलना चाहता है और जो प्लेजेंट लाइफ है गेल्सबर्ग एलिनॉइस की, वहाँ पर ये जीना चाहता है, वहाँ पर ये जाना चाहता है। तो ये इसके माइंड में आता है कि एक थर्ड लेवल है और जहाँ पर बहुत ही अच्छी लाइफ है। इसका मतलब है चार्ली अपनी परेशानी भरी लाइफ से निकलने के लिए थर्ड लेवल का यूज करता है। Charlie was 31 years old man married to Louisa. जो चार्ली है सिर्फ 31 इयर्स ओल्ड है, 31 साल का है और लुइसा से उसकी मैरिज हुई है। Several times he had lost himself in the Grand Central Station, यानी कि बहुत बार जो चार्ली है वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे खो चुका है। He always found himself bumping into new doorways and new corridors. Charlie जो है हमेशा अपने आप को पाता है नए नए रास्तों से, नए नए कॉरिडोर से निकलता हुआ, यानी कि कभी कहीं से निकलता है, कभी कहीं से निकलता है। Every time he had a new experience, हमेशा उसे है ना एक नया अनुभव होता है। He even had begun to believe that Grand Central was like a huge tree ever pushing new tunnels and new corridors like the roots under the ground. उसका मानना था कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो एक बड़े पेड़ की तरह है जिसकी शाखाएं हैं जमीन के नीचे दूर दूर तक फैल जाती है। ऐसे ही जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो अलग अलग टनल के रूप में, कॉरिडोर्स के रूप में अलग अलग दूर दूर तक फैला हुआ एक पेड़ की तरह। Once he got into a mile long tunnel and came out in the lobby of a hotel. एक बार तो क्या हुआ कि एक लंबी टनल, एक लंबी गुफा में चला गया और सीधा एक होटल की लॉबी में निकला।
At another time he came up into the building of an office. और एक बार तो क्या हुआ कि एक ऑफिस की बिल्डिंग में निकल के आया, यानी कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में घुसा और निकल के कहां से आया, एक ऑफिस की बिल्डिंग से बाहर निकला। उसका मानना था कि ये पेड़ की तरह बढ़ रहा है। There were certainly only two levels at the Grand Central. जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है एक्चुअल में वहां पर केवल दो लेवल्स थे। But Charlie asserted that there were three levels. लेकिन चार्ली का मानना क्या था कि वहां पर तो तीन लेवल है। He talked about it to his friends. उसने अपने दोस्तों को भी सब कुछ बताया कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वहां पर तीन लेवल है। One of them was a psychiatrist. उनमें से एक तो मनोवैज्ञानिक था। The psychiatrist said that it was nothing but day dreaming. और जो मनोवैज्ञानिक है, उसका जो फ्रेंड है, वो बताता है कि कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक डे ड्रीमिंग है तुम्हारी, तुम दिन में सपने देखते हो, जागते हुए सपने देखते हो। He explained that it was only an escape from his present life. जो उसका फ्रेंड है वो एक्सप्लेन करता है पूरी घटना को कि ये जो थर्ड लेवल विजिट करता है ये कुछ नहीं है, जो उसकी प्रेजेंट लाइफ है वहां से ये सिर्फ अपने आप को बाहर निकालना चाहता है, एक एस्केप है, अपने आप को वहां से छुटकारा दिलाना चाहता है। The modern world was full of fear, tension and worries. जो आधुनिक युग है, जो मॉडर्न वर्ल्ड है, ये फुल ऑफ फियर है, टेंशन है, यहाँ पे वरीज है, बहुत ज्यादा चिंता है। The third level provided him an exit from it. जो थर्ड लेवल है वो एक एग्जिट है, एक छुटकारा पाने का तरीका है इन सब चिंताओं से, इन सब परेशानियों से उसके लिए। His other friends agreed with the psychiatrist. उसके जो और दूसरे फ्रेंड्स हैं वो सारे मनोवैज्ञानिक की बात मान जाते हैं। They said that his stamp collecting was also a temporary escape. कि जो चार्ली जो स्टैम्प कलेक्ट करता है ये भी एक उसका अपनी चिंताओं से, अपनी परेशानियों से भागने का एक तरीका है, एक टेम्परेरी एस्केप है। Charlie did not agree with them. Charlie है ना उनकी बातों को बिल्कुल नहीं मानता। He said that his grandfather started the stamp collection. Charlie कहता है कि उसके दादाजी ने भी स्टैम्प कलेक्शन किया था। And in his grandfather's days, और उसके दादा के टाइम में लाइफ वॉज पीसफुल, यानी कि जो लाइफ थी वो बहुत ही शांतिपूर्ण थी। He did not need an escape. उसको कहीं पे भी निकलने की जरूरत नहीं थी, तो उसके दादा भी स्टैम्प कलेक्शन करते थे और वो भी करता है। Besides President Roosevelt also collected stamps. यहां तक कि जो रूजवेल्ट जो प्रेसिडेंट है वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे, यानी कि क्या उनको निकलने की जरूरत थी किसी परेशानी से? नहीं।
One day Charlie got late from his office, he wanted to reach home soon. देखिए एक दिन क्या हुआ, चार्ली अपने ऑफिस से निकलता है, उसको देर हो रही थी, वो जल्दी घर पहुंचना चाहता था। So he went to the Grand Central to catch a train. इसलिए उसने सोचा कि ग्रैंड सेंट्रल से एक ट्रेन पकड़ी जाए। He walked down to the first level. Charlie सीधा नीचे फर्स्ट लेवल पर पहुंचा। And then walked down another flight of stairs, और उसके बाद वो दूसरी पैड़ियों पर चला गया। He thought he had reached the second level, उसको लगा कि वो सेकंड लेवल पर आ गया, बट he got lost, और वहां पे खो गया वो। He walked down a corridor, उसके बाद वो कॉरिडोर में नीचे गया। He thought it was wrong, उसे लगा ये सब कुछ गलत है, but he walked on downward, उसके बाद वो और नीचे गया। He walked down a short flight of stairs, जो स्टेयर्स है, जो पैड़ियां हैं, उससे थोड़ा और आगे की तरफ बढ़ा। He thought that he had reached the second level again, उसे लगा कि वो फिर से सेकंड लेवल पर आ गया, but actually he had reached the third level, लेकिन वो हकीकत में जो थर्ड लेवल था वहां पे वो पहुंच गया। यहां पे वो एक्सप्लेन कर रहा है कि कैसे वो थर्ड लेवल पर पहुंचा था। The third level was entirely different and old fashioned. जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर जो थर्ड लेवल है वो बिल्कुल डिफरेंट था, पुराने जमाने का। There were fewer ticket windows, वहां पे जो टिकट की जो विंडोज है बहुत कम थी। The information booth was made of wood, और जो इंफॉर्मेशन बूथ था वो भी लकड़ी का बना हुआ था। The lights were open flame gas lights, और जो वहां पे लाइट थी वो आ, पहले चिमनियां जो होती थी उस टाइप में थी। There were brass spittoons on the floor, वहां पे जो थूकने के लिए जो स्पिटन्स थे वो ब्रास के बने हुए थे। Man had beard and sideburns, जो आदमी थे उनके दाढ़ी थी और साइड बर्न्स जो कलम होती है ना हमारी वो थी। Women wore old fashioned dresses and high button shoes, जो औरतें हैं वो पुराने ज़माने की ड्रेसेस पहने हुई हैं और हाई बटन शूज़ पहनी हुई हैं। The railway engine was small with a funnel shaped stack, जो रेलवे इंजन था वो बहुत छोटा था, एक फनल शेप्ड स्टैक के रूप में था वो, बिल्कुल छोटा सा इंजन, पहले जो भाप के इंजन चलते थे वो था। Everything looked a century old, सब कुछ लगता था जैसे सैकड़ों साल पुराना है। He walked to the news boy, Charlie सीधा न्यूज बॉय के पास पहुंचा। There he glanced at the World, और वहां पर पहुंचकर उसने जो द वर्ल्ड की जो न्यूज़पेपर की कॉपी रखी थी उसकी तरफ देखा।
The lead story was about President Cleveland, यानी कि जो मेन कवर पे जो स्टोरी थी वो प्रेसिडेंट क्लीवलैंड के बारे में थी। Later Charlie found out from the library files that it was printed on June 11, 1894। उसके बाद चार्ली बाद में लाइब्रेरी गया और वहाँ पर जाकर देखा कि वहाँ पे प्रिंट था, ये खबर कब की थी, ये न्यूज़ कब की थी, 11 जून अठारह सौ चौरानवे, यानी कि 1894 की थी ये। Charlie wanted to go to Galesburg. Charlie Galesburg जाना चाहता था। He had been there in his childhood days, यानी कि बचपन में चार्ली वहां रहता था। It was a wonderful town with tremendous terrace and frame houses. ये बहुत ही अद्भुत शहर था, वहां पे फ्रेम के हाउसेस, लकड़ियों से बने घर थे। In 1894 it was a heaven of peace and tranquillity. ये तो एक स्वर्ग की तरह था, अद्भुत नजारा था वहां पे, सब कुछ बदला बदला सा लग रहा था। People lived a care free life, जो लोग थे वहां पे केयर फ्री लाइफ जीते थे, उनको कोई परेशानी कोई चिंता नहीं थी। So he asked for two tickets to Galesburg, इसलिए चार्ली सीधा जाके वहां पे दो टिकट के लिए बोलता है गेल्सबर्ग की। He paid the fare in modern notes which were different from those in 1894। Charlie ने नई करेंसी जो थी वो पे की, पुरानी करेंसी जो थी वो डिफरेंट थी, नई करेंसी थी जो वो अलग थी। The clerk thought the notes were fake and Charlie was trying to cheat him. जो क्लर्क था, टिकट देने वाला था, उसको लगा कि चार्ली जो है वो एक गलत आदमी है, एक फेक आदमी है और उसको ना चीट करने की कोशिश कर रहा है। He threatened to get him arrested. उसने सीधा चार्ली को धमकी दी कि वो उसको अरेस्ट करवा देगा। Charlie immediately turn around and fled as fast as he could. Charlie डर गया और वहां से जितनी जल्दी हो सकता था निकल लिया, भाग गया वहां से। Next day Charlie bought old style notes from a coin dealer. अगले दिन चार्ली जो कॉइन डीलर है उससे पुराने जमाने की करेंसी ले लेता है। He got only 200 old dollars for 300 new dollars. उसने क्या किए, 300 डॉलर नए जमाने के दिए और पुराने जमाने के 200 डॉलर ले लिए। But he could never again find the corridors that led to the third level. लेकिन चार्ली कभी भी उस कॉरिडोर को दोबारा नहीं पा सका जो थर्ड लेवल तक उसे लेके जा सके। Charlie's wife was worried when she heard that he had bought old style notes. Charlie की जो वाइफ थी वो वो चिंता करने लगी, वो घबरा गई कि चार्ली ने क्यों पुराने जमाने के नोट खरीदे हैं। So Charlie turn to his stamp collection. Charlie ने एक दिन अपना स्टैम्प कलेक्शन खोला। One day among his grandfather's collection, और एक बार क्या हुआ कि उसके जो दादाजी का जो कलेक्शन था, टिकट कलेक्शन था, ऑफ फर्स्ट डे कवर, फर्स्ट डे कवर क्या होता है कि जब पहली बार कोई टिकट बनती है, लॉन्च होती है, तो जो टिकट कलेक्ट करते हैं वो लोग क्या करते हैं, ब्लैंक एनवलप लेके उस पर वो न्यू टिकट जो है वो लगा देते हैं और अपने एड्रेस पर उसको पोस्ट कर देते हैं, और जो स्टैंप होती है वो प्रूव कर देती है कि ये किस डेट की बनी हुई स्टैंप है। ही डिस्कवर्ड एन एनवलप। तो दादाजी के जो कलेक्शन था स्टैम्प्स का, उसमें चार्ली को एक एनवलप मिलता है। The postmark showed that it had been there since July 1894। जो पोस्ट मार्क जो था उस पर जो स्टैम्प थी वो ये दिखा रही थी कि ये 18 जुलाई अठारह सौ चौरानवे यानी कि 18 जुलाई 1894 का एनवलप है। He opened the envelope but the paper inside was not blank. उसने एनवलप खोला तो उसके अंदर जो पेपर था वो ब्लैंक नहीं था। अक्सर खाली पेपर होते थे लेकिन वो ब्लैंक नहीं था। It was a letter from Sam. ये लेटर था, ये सैम ने भेजा था, the psychiatrist friend whom Charlie had often told about Galesburg. ये सैम जो उसका मनोचिकित्सक फ्रेंड था, जिसको अक्सर चार्ली अपने गेल्सबर्ग के बारे में बताता रहता था। He had already gone there, यानी कि जो सैम है उसका फ्रेंड, वो पहले ही वहां जा चुका। He urged Charlie to continue to look for the third level and join him in the Galesburg of 1894. उसने चार्ली को लिखा कि चार्ली प्रयत्न करते रहो, कोशिश करते रहो, एक दिन ऐसा आएगा कि तुम यहाँ पहुंच जाओगे, अपनी कोशिश को छोड़ना मत, तुम भी ज्वाइन करो गेल्सबर्ग को। It was a wonderful place, ये बहुत अच्छी जगह है। Later Charlie learned that Sam had bought $800 worth of old currency. Charlie को बाद में पता लगा कि उसका जो फ्रेंड है सैम, उसने $800 की पुरानी करेंसी खरीदी थी। Charlie hoped Sam would have set up hay and feed business in Galesburg. Charlie को लगा कि उसने अपना हे एंड फीड बिजनेस वहां पे स्टार्ट कर दिया है। And that was what he had always wished to do. Sam हमेशा चार्ली को ये ही बताता था कि वो ये करेगा, वो करेगा, और उसने उसे लगता है चार्ली को कि सैम ने अपना बिजनेस वहाँ पे सेटअप कर दिया है, तो चार्ली भी वहाँ पे जाना चाहता है। तो इसमें देखो सीखने वाली बात क्या लगती है कि क्या रियल में थर्ड लेवल है? अगर हम देखते हैं चार्ली की तरफ से तो चार्ली वहाँ पे जा चुका है, लेकिन जब हम स्टोरी को पढ़ते हैं तो हमें एहसास होता है कि ऐसा कोई लेवल नहीं है। चार्ली सिर्फ अपनी परेशानियों से भागने के लिए एक इमेजिन करता है, एक डे ड्रीमिंग करता है और थर्ड लेवल उसको सपने में दिखाई देता है, उस ऐसा लगता है। लेकिन जो सैम है वो वहाँ कैसे पहुँचा, ये सारी बातें हमें उलझा देने वाली है। एक अच्छा फिक्शन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है।
अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें Sharp English Language Institute. Thank you very much.